हरियाणा में कड़ाके की ठंड ने जहाँ लोगों को बेहाल किया हुआ है, वहीं ठंड का मौसम गेहूँ की फ़सल पर मेहरबान हो रहा है। ऐसा माना जा रहा है कि सुबह शाम पड़ रहा कोहरा गेहूँ की फ़सल में खाद का काम कर रहा है। यहाँ बता दें कि किसानों ने नवंबर में गेहूँ की बिजाई पूरी कर ली थी। जब कृषि उपनिदेशक आदित्य प्रताप डबास से इस मौसम में गेहूँ की फ़सल को लेकर बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि पिछले साल की तरह इस बार भी ज़िले की 18 लाख हेक्टेयर भूमि पर गेहूँ की फ़सल की बिजाई की गई है। ये मौसम गेहूँ की फ़सल के लिए काफ़ी लाभकारी है। इस साल बाकी सालों के मुकाबले सर्दी और पाला ज़्यादा रहा है, जिसकी वजह से उम्मीद है कि गेहूँ की बम्पर पैदावार होगी। किसानों को गेहूँ की फ़सल में बड़ी समस्या खरपतवार यानी मंडूसी की होती है। कई बार स्प्रे करने के बाद भी खेत से मंडूसी खत्म नहीं होती। उन्होंने किसानों को अपील करते हुए कहा कि वो कभी मशीन या मोटर वाले पंप से स्प्रे ना करें और पहला पानी किसान 21 दिन के बाद दें। बताते चले कि जहाँ कोहरा लोगों के लिए परेशानी का सबब बन रहा है, कोहरे से वाहनों के पहिए थम गए हैं, वाहन सड़कों पर रेंगते हुए नज़र आ रहे हैं। सड़क दुर्घटनाओं में भी कुछ बढ़ोतरी बताई जा रही है। वहीं गेहूँ की फ़सल के लिए कोहरा रामबाण और फ़ायदेमंद बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि सुबह शाम पड़ रहा कोहरा गेहूँ की फ़सल में खाद का काम करेगा। ये मौसम गेहूँ की फ़सल के लिए अनुकूल है, किसानों को इससे घबराना नहीं चाहिए।
दोस्तों, मैं हूँ तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूँ कि मैं इस समय मौजूद हूँ कृषि विभाग के कार्यालय में और मेरे साथ बातचीत करने के लिए डिप्टी डायरेक्टर हैं आदित्य प्रताप डबास। इनसे हम बातचीत करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं सभी भारतवासियों को नए वर्ष की शुभकामनाएँ देता हूँ। हालाँकि 2020 को हमने अलविदा कर दिया, वह चुनौतीपूर्ण वर्ष था। 2021 का आगाज़ हो चुका है। इस आगाज़ के साथ ही आज सुबह से ही घने कोहरे और धुंध का सामना करना पड़ रहा है हमें। इस मौसम में किसान भाइयों को अपनी फसलों के बचाव के लिए और उनकी फसलें बम्पर हो सकें, इसके लिए क्या-क्या सावधानियाँ, क्या-क्या उपाय इस्तेमाल में लाने चाहिए और कृषि विभाग द्वारा उनकी मदद कैसे की जाती है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी हमारे को देंगे आदित्य साहब। आदित्य साहब, सबसे पहले आपका Samachar Express में स्वागत है और नए साल की शुभकामनाएँ आपको।
आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जो किसान भाई चैनल को देख रहे हैं उनको भी नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ।
डबास साहब, इस मौसम में, सर्दी के मौसम में कौन-कौन सी फसलों को लाभ है, कौन-कौन सी फसलों को नुकसान है और हमारे किसान भाई अधिक से अधिक फ़ायदा कौन सी फसल से ले सकते हैं?
हरियाणा में इस सीजन में प्रदेश में बात करें तो मुख्य तौर पर जो गेहूं की फसल उगाई जाती है, जो 25 लाख हेक्टेयर एरिया पूरे प्रदेश का एरिया रहता है। बहुत बड़े भूभाग पर गेहूं की खेती होती है। पूरे करनाल में ही नहीं बल्कि पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर इस तरह का मौसम है। ठंड पूरी तरह से एक व्यापक स्तर पर ठंड पड़ रही है।
गेहूं की एक तासीर होती है कि गेहूं जितना लंबा स्पेल, जितनी ठंड ज़्यादा रहेगी उतनी गेहूं की बम्पर पैदावार होगी। पीछे आपने देखा होगा कि जब दिसंबर में उस तरह की ठंड नहीं पड़ती थी तो उस पर कहीं ना कहीं हमारी पैदावार पे असर पड़ता था, क्योंकि जब गर्मी होती है तो पौधे की बढ़वार ज़्यादा हो जाती है, उसका फुटाव नहीं हो पाता है। लेकिन जिस तरह से अभी पिछले अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर तीन महीने से मौसम रहा है, वो बिल्कुल गेहूं की फसल के लिए इतना शानदार मौसम रहा है कि उससे हमें ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2012-13 में जो रिकॉर्ड गेहूं की उत्पादन हुई थी, हम उस उत्पादन को अभी छू पाएंगे। जहाँ तक इसमें सावधानियाँ की बात है, सावधानियाँ ये है कि तकरीबन कई दस लाख किसान, ऐसे किसान हरियाणा प्रदेश के अंदर जो मौसम विभाग की जानकारी सीधे जुड़े हुए हैं। अभी एक संदेश आया हुआ है कि तीन से पाँच तारीख के अंदर हरियाणा के कुछ क्षेत्रों में बारिश हो सकती है, गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं, बारिश हो सकती है। तो इसमें मैं ये किसान भाइयों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिनके मोबाइल पर ये सूचनाएं आती हैं, उन सूचनाओं को वो दूसरे किसानों के साथ भी शेयर करें, उनको भी बताएं ताकि वो पानी ना लगाएं। जब बारिश होगी तो पानी स्वाभाविक तौर पर पानी आ जाएगा, तो उसमें पानी ना लगाएं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट बात है, जो सब्जियां हैं, क्योंकि अभी पाला भी पड़ना स्टार्ट होगा दो चार दिन के बाद, बारिश का बताई, बारिश के बाद पाला पड़ना स्टार्ट होगा। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है तो किसान भाई अपनी फसलों में हल्का पानी लगा के रखें, पानी की ज़्यादा मात्रा ना दें। इस प्रकार किसान इस सर्दी के मौसम में जो दुष्प्रभाव हैं इस पे सब्जियों पे दुष्प्रभाव हैं, उनको काबू पा सकते हैं। गेहूं में किसानों को किसी प्रकार की डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। सिर्फ सरसों एक ऐसी फसल है जो सिर्फ पाले से नुकसान होता है उसके अंदर। उसके लिए मैंने बताया कि जब भी उनको ये लगे कि दिन में तेज़ धूप निकली हुई है, शाम के टाइम हवा बंद हो गई है, तो ये कि जैसे ग्रामीण फार्मूला होता है, किसानों को पता भी है कि जब दिन के अंदर बहुत तेज़ धूप निकली होगी और शाम के टाइम पाँच बजे के आसपास हवा चलनी बंद हो जाएगी तो निश्चित तौर पर रात को को पाला पड़ेगा। ऐसी अवस्था में वो हल्की सिंचाई कर दें सरसों के अंदर तो उसको पाले सरसों का बचाव हो, हो सकता है। तीसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है अभी जो किसानों द्वारा किया जाना है कि बहुत ही गहन समस्या है गेहूं के अंदर खरपतवार, जिसको मंडूसी भी बोलते हैं, चौड़ी पत्ते वाले भी आते हैं, संकरी पत्ते वाले भी वीड्स आते हैं। तो उनके लिए मेरा किसान भाइयों को ये संदेश है कि वो अपनी बिजाई से पचास दिन के हो चुके हैं उनको, तो निश्चित तौर पर अपनी मंडूसी का, चौड़ी पत्ते वालों का और जो संकनी पत्ते वाली हैं खरपतवार हैं उन पे उसका स्प्रे कर लें। स्प्रे करने का एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है कि स्प्रे जब भी आप स्प्रे करेंगे तो स्प्रे के अंदर आप ये ध्यान रखें कि आपने कट नोजल लेनी है, कट नोजल लेनी है और हाथ का जो पंप आता है उससे स्प्रे करें। कई बार किसान भाई जब स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के दौरान देखने में आया है, किसान भाई बताते भी हैं कि हमें तीन से चार स्प्रे करने पड़ते हैं जब जाकर के मंडूसी उनकी मरती है, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारी जो स्प्रे टेक्निक है उसमें कहीं ना कहीं इस तरह का फॉल्ट है।
जैसे मैं आपको बताऊं कि किस बहुत सारे किसान भाई जो पावर स्प्रे मशीन से स्प्रे करते हैं, जब पावर मशीन से स्प्रे करते हैं तो उसमें से पानी भी प्रेशर से निकलता है, तेज़ निकलता है। मंडूसी का जो पत्ता होता है वो छोटा पत्ता होता है, छोटा पौधा होता है, वो पूर्ण दवाई पौधे पे ना पड़ के जब पौधे पे दवाई गिरती है इतना प्रेशर होता है कि वो नीचे झुक जाता है और सारी दवाई ज़मीन में पड़ जाती है। इस तरीके से पौधे को जो दवाई मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाती है। इसलिए किसान भाई ध्यान रखें, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि वो 200 लीटर पानी का प्रयोग करें एक एकड़ के अंदर। 200 लीटर से पानी कम किसी भी हालात में ना लें। हैंड जो हैंड स्प्रे होता है, हैंड स्प्रे से कट नोजल के माध्यम जितना बारीक फुहारा होगा उतना पौधा ज़्यादा गीला होगा, पौधे के अंदर उतनी दवाई ज़्यादा जाएगी और मंडूसी उनकी जड़ से ख़त्म हो जाएंगी और उनको बार बार स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं होगी। क्योंकि बार बार स्प्रे करने से जहां हम प्रदूषित अपनी जलवायु प्रदूषित भी करेंगे, ज़मीन में भी जहर जाएगा, साथ किसान को आर्थिक नुकसान भी होता है। तो किसान भाई इस बात का विशेष ध्यान रखें, पानी की मात्रा पूरी रखें, जो हाथ से चलने वाला पंप है उससे स्प्रे करें और उससे भी स्प्रे स्प्रे जब हम करते हैं तो हमारा जो स्प्रे का जो नोजल होता है उसको घुटनों के नीचे रखें ताकि पौधे के ऊपर जो खरपतवार हैं उसको पूरी तरीके से उसके ऊपर उसका फुहारा पड़े और उसके अंदर दवाई जाए। तो इस साल जिस तरह का मौसम बना हुआ है, धुंध पड़ रही है, दिन में चार से पाँच घंटे सूरज भी निकल रहा है, इस मौसम के अंदर हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये गेहूं के लिए बिल्कुल व्यापक बहुत ही अच्छी प्रकार की मतलब मौसम है, ठंड है। और आने वाले दिनों में अगर जो ऐसा ही डेढ़ दो महीने तक अगर जो ऐसा मौसम रहता है तो निश्चित तौर पर हम जो हमारे पुराने रिकॉर्ड हैं उन रिकॉर्डों से आगे जा पाएंगे उत्पादन के क्षेत्र में।
देखिए, ये थे हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर आदित्य प्रताप डबास। इन्होंने हमें विस्तार से जानकारी दे दी कि ये जो मौसम है गेहूं की फसल के लिए बिल्कुल अनुकूल है, अनुकूल मौसम है। अगर इसी तरह से मौसम रहा अगले एक डेढ़ महीने तक तो हम पिछले सारे रिकॉर्ड को तोड़कर इस बार बम्पर फसल को पा सकते हैं। 2013 के बाद ऐसा है कि जो इस तरह का मौसम देखने को मिल रहा है, दिन में तीन चार घंटे की धूप निकलती है, सुबह शाम की ठंडक भी है। इस ठंडक से गेहूं की फसल को फ़ायदा है। इसके अलावा किस फसल को क्या नुकसान है और फसल को कैसे बचाना है, इसके बारे में इन्होंने हमें विस्तार से जानकारी दी है कि स्प्रे करते समय किस बात का विशेष ध्यान रखना है। और मैं एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि अगर जो भी किसान भाई हमारे चैनल को देख रहे हैं वह इन सब बातों को समझें और मोबाइल के माध्यम से उन्हें जो संदेश मिलता जा रहा है, संदेश मिल रहा है, वह दूसरे साथियों के साथ, दूसरे भाइयों के साथ शेयर करें ताकि उनके साथ साथ दूसरे किसान भाई भी व्यापक फसल को पा सकें और हम एक बम्पर उत्पादन कर सकें। 2013 के रिकॉर्ड को हम तोड़ना चाहते हैं इस बारी। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary के Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.